7 का admission का form कैसे भरना है देखिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर पर जाना है वहाँ डाइब करना है CHD Education उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको यह blue color का link मिलेगा इस पर आपको click कर देना है जैसे आप इस पर click करेंगे देखिए तो कुछ इस तरह का page खुलेगा तो उस तरह का नहीं इस तरह का page खुलेगा तो पहले offline थे हम इसलिए वैसा page शो हो रहा था उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको link मिल जाएगा click here for prospectors and link for admission वाला इस पर click करेंगे इस पर click करने के बाद देखिए आपको यहाँ पर नीचे जाना है नीचे दो link है एक तो prospectors को download करने का link है और एक admission form भरने का तो नीचे वाले पर click करेंगे जो admission form भरने का तो कुछ इस तरह का page खुलेगा देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको student registration करना है तो student registration वाला जो यह tab है इस पर आप click करेंगे लेकिन आप directly form मत भरिया आप चाहें तो पूरा का पूरा procedure देख सकते हैं सारी की सारी instructions form कैसे बरना है प्रेफरेंस कैसे बरनी है और यहाँ पर आपको देखे नीचे cutoff percentage दिख जाएगी ताकि आप उसके according schools भर सकें कि last year के school में कितने percent तक में admission मिली थी तो यहाँ से आप देख सकते हैं cutoff percentage for general government school past candidates सबकी cutoff यहाँ पर आपको show हो जाएगी चलिए तो student registration की बात करते हैं तो पहले आपको करना होगा registration और registration fee देखे लगे कि 225 रुपर जैसे कि यहाँ पर show हो रहा है और यह non-refundable है तो इस पर आप click करेंगे click करने के बाद देखे आपको यहाँ पर details भरनी होगी अब देखे यहाँ पर कहा गया है कि if student has passed from Chandigarh Government School and not having PEN number please contact with Chandigarh Education Department for generating ID corresponding to PEN number तो देखे यहाँ पर यह कहा गया कि अगर आपने Chandigarh के Government School से पास किये 10th और आपके पास PEN number नहीं है तो आपको वैसे स्कूल की तरफ से send कर दिया जाएगा और नहीं किया गया है तो आप contact कर सकते हैं Chandigarh Education Department से या आपके टीचर से आप contact कर सकते हैं वो आपको भई देंगे तो यहाँ पर देखिए तीन options हैं पहला option है कि passouts of class 10 from government schools of UT, Chandigarh and having PEN यानि कि आपने class 10 चंडigarh के government school से पास किया और आपके पास PEN है दूसरा है कि आपने चंडigarh government school से पास किया है बट आपके पास PEN नहीं है तीसरा option आपके पास यह है कि आपने private school of UT यानि कि आप अगर तीसरी category में है तीसरी category का मतलब यह है कि आपने चंडigarh के government school से class 10 नहीं पास किया बस यानि कि आपने कि चंडigarh के private school से पास किया और फिर किसी other state से पास किया तो third option पर आपको क्लिक करना है तो अगर मान लीजे हमारे पास PEN है तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं ज्यादा process में difference नहीं रहेगा आपको इन details में आपको भरना होगा mobile number, email id, date of birth, role number तो चलिए इन सब को fill कर लेते हैं वह जो star वाले देखिया है यह आपको compulsory है भरना जैसे example email id आप नहीं भरेंगे तो भी चलेगा और PEN नमबर देखिए आपने PEN वाले पर क्लिक किया था इसलिए आपे PEN भरना ही पड़ेगा अ आपको option आएगा ही नहीं देखिए तो अपनी basic details भरने के बाद देखिए आपको इस icon पर क्लिक करना होगा जिसमें यह कहा गया है कि मैं चंडिगड education department को अपनी आधार details use करने की permission दे रहा हूँ एक तरह से उसके बाद आप इस show details वाले icon पर क्लिक करेंगे जैसी आप show details वाले icon पर क्लिक करेंगे तो आपकी कुछ basic details आजाएंगे आपने class 10 औगरा कहां से पास किये तो अगर वो आपको correct लगे सब कुछ तो आप yes वाले option पर क्लिक कर देंगे उसके बाद देखिए जैसे आपको लगए details वगरह सब कुछ सही है तो create new account पर जाएंगे आप और वहाँ click कर देंगे इसके बाद देखिए आपको एक message होगा जिसमें लिखा होगा कि आपका account successfully create हो चुक है अब आपको login करना और password क्या देखिए last four digits of adhar जो आपके आधार कार्ड के last के four digits है वो आपका password है और तो देखिए password कुछ इस तरह से है कि आपके आधार कार्ड के last के चार अक्षर मान लिजे last के चार अक्षर आपके आधार कार्ड के है one, two, three, four उसके बाद आपके date of birth जो है वो है तीन तारिक तीसरा महीना तो इस तरह से 03 यह हो गई date तो password में आप 03 लिख देंगे और तीसरा महीना है तो 03 तो इस तरह से eight digits का आपका password होगा तो चलिए अब login पर click करते हैं जिस login करके आप अपने form को completely भर सकते हैं इसके बाद देखिए आपको make online payment वाले option पर click करना है जिससे आप registration fee को pay कर पाएंगी यह transaction number बगएरा और आपकी details शो हो जाएंगी यहां से आपको fees pay करनी है तो नीचे आपको एक tab मिलेगा proceed to fee payment इस पर आप click कर दीजी तो यहां देखिए आपको pay with अलग-अलग options है बट मेरे इसाब से आप अगर SBI का card आपके पास है debit card तो उससे काफी अच्छी से payment हो जाती है payment रुकती नहीं है पिछले साल ऐसे हुआ था इस साल क्या पता सारे card से हो जाए वैसे सारे card से हो जाती है लेकिन अगर आपके पास SBI का debit card है तो काफी easily payment हो जाती है तो इस तरह से देखे payment जब successful हो जाएगी तो आपको यहाँ पे एक option मिलेगा print download payment receipt यह receipt आपको download कर लेनी है क्योंकि एक proof है कि आपने registration की fee पे कर दिये तो इसे आप download कर लेंगे इस पर click करके तो download करने के लिए आपको क्या करना होगा देखे जो आपके receipt शो हो रही है वहाँ पे नीचे option होगा print payment receipt इस पर click करेंगे पहले आप उसके बाद देखे यहाँ पे आपके पास यह tab शो होगा यह arrow वाला इस पर click करेंगे तो देखे यहाँ पे save as PDF का option आएगा तो यहाँ से आप इस PDF को save कर लेंगे इस पर click करके तो यह देखे PDF का icon बना हुआ इस पर click करेंगे और यह PDF save हो जाएगे आपके mobile में तो यहाँ से देखिए आपके पास एक और option आएगा save का यह रहा इस पर click करेंगे और PDF save कर लेंगे अब अगला step है कि आपको registration form भरना है complete तो इसके लि तो यहाँ से देखिए student login का option मिलेगा यहाँ पर फिर से आप अपने details भरेंगे और login कर लेंगे जैसे आप login कर लेंगे देखिए तो आपके सामने option आएगा online registration form का इस पर click करके आप form को भरना शुरू कर देंगे तो कुछ details तो आपकी पहले से इसमें भरी होंगी बस आपको कुछ details भरनी होंगी जैसे की category यहाँ से select कर लेंगे आप अपना चाहिए तो local address डाल सकते हैं आपे उसके बाद देखिए next option आता है आपका enter marks या grade तो इस पर click करेंगे तो उसके बाद देखिए आपको यहाँ प grades भरना जाते हैं मतलब आपके class 10 में जो marks हैं वो grades की form में given है जैसे CGP वेगरा है आप फिर exact जो marks given होते हैं numbers में वो given है उसके बाद देखिए आपको यहाँ पर select करना होगा आपका result क्या है final result जो भी होगा तो आप select कर सकते हैं आप देखिए pass या फिर compartment यहाँ पर देखिए marks entry भर सकते हैं क्योंकि हाँ पर जो में details भरी है login के लिए वो roll number के हिसाब से पता लग जाता है कि इसमें marks ही भरे जाएंगे CGP वेगरा नहीं क्योंकि CBSC board ने इस साल marks ही allowed किया है students को CGP वारा system नहीं था तो इस marks entry वाले पर click कर देंगे आप तो जैसी आप देखिए details भरेंग यह सब भरा उसके बाद देखिए enter preferences वाले पर चलेंगे enter preferences वाला जो option है वो बहुत ही ध्यान से बढ़ना आपको इसी के base पे आपको मंचाही seat मिल सकती है या फिर आपकी अच्छी वाली पसंद वाले seat जा भी सकती है इसलिए बहुत ध्यान से बढ़िएगा इसके लिए एक minimum 20 preferences आपको भरनी है तो कम से कम 20 preference भरेंगे तब ही जो है आप form के next part तक जा पाएंगे otherwise नहीं अब preference क्या से भरनी आईए समझते हैं सबसे पहले वह school select कीजिए जिसमें आपको सबसे पहले admission लेने ही है मतलब आपके सबसे मन पसंद स्कूल वह top पे रखना है number 1 पर तो जैसे म number पर वह school भरिये कि चलिए पहले में admission नहीं मिला तो दूसरी पसंद का school कौन सा आपको ऐसा नहीं है कि जो school में आप जाना नहीं चाहते वह पहली वाले number पर रख दिया ऐसा बिलकुल नहीं करना है सबसे उपर वह school जिसमें आपको admission चाहिए दूसरे number पर वह school की भई पहले में नहीं मिले तो दूसरे इसमें मिल जाए क्योंकि admission का process इस तरह से होता है कि सबसे पहले आपकी number 1 की preference देखी जाएगी उसमें admission दिया जाएगा अगर उसमें आपको मिल पा रहा है तो ठीक है नहीं मिल पा रहा तो second वाले पे आपको try किया आयता है कि second वाले में देने की कोशिश की जाएगी अब सोचिए अगर आपने पहले वाले पे ही वो school भढ़े जिसमें आपको admission नहीं चाहिए तो आपकी preference number 1 वो था तो सबसे पह category में cut of this 63.40 यानि कि जो ही sector 8 वाला स्कूल है उसमें last year 63.40 वाले student को first counseling में admission मिल गई थी तो इस तरह से आपको idea आपके कितने chances रहते हैं आपकी percentage के एसाब से तो इस तरह से देखिए आपको preferences भर देनी है total 20 तो करनी ही पड़ेगी किसी भी तरह से तो बहुत कम chances है कि किसी student के 20 preferences हो उसके मन की तो 7-8 तो आपके मतलब जैसा आप चाहते हैं वो भर देंगे उसके बाद आप क्या कर सकते हैं वो भर दीजिए जो ज़्यादा cut of वाली है ताकि उसमें आपको admission मिली न पाए तो यह सब भरने के बाद लेकिन एक बात ध्यार रखें कि starting में अच्छी वाले जो जिनमें आप चाहते हैं वही school ही भरिए अच्छे तो वैसे सारे हैं आपके इसाप से जो अच्छे हैं उसके बाद save preferences and pay admission fees पे जाईए उसके बाद देखें यहाँ पे आपको fee amount show हो जाएगा इससे आपको pay करनी है और यह आपको pay करनी ही करनी पड़ेगी और अगर आपका admission नहीं होता तो यह fee आपकी refund हो जाती है लेकिन admission हो जाती है और फिर आप admission नहीं लेते हैं तब यह वापस नहीं होगी तो यह सारी बात होते आपको पता होनी चाहिए तो इस तरह से देखें आप admission fee pay कर लेंगे और successful transaction आ जाएगा फिर से आपको क्या करना है कि यह जो print a download payment receipt है इस option पर क्लिक करके अपनी receipt को download कर लेना है वैसी जैसे मैंने registration की fee पे करने के बाद कहा था तो इस तरह से देखें आपका form लगभग पूरा complete हो चुका है तो इस तरह से देखें form complete हो चुका और आप चाहे तो print online registration form पर जाके इसे print करवा सकते हैं लेकिन अभी print मत करवाईए इसे बस PDF की form में अपनी mobile में save करके रखीजी सेव कैसे करना सेम वही तरीका है यहाँ पर देखें जैसे आप print वाले option पर क्लिक करेंगे तो यहाँ select format आएगा यहाँ पर आप format सिलेक्ट करेंगे पहले और format में आप PDF option पर क्लिक कर देंगे उसके बाद यह जो बगल में export लिखा हुए उस पर क्लिक कर देंगे और फिर इसे आप download कर लेंगे तो कुछ इस तरह का form आपका होगा आप इसे download कर लेंगे हाँ जो reserved category वाले हैं या फिर जो other states के हैं या फिर जिन्होंने चंडिगड government school से पास नहीं की है 10th उनको उनकी mark sheet और category certificate भी upload करना होगा उसके बाद उनका form complete होगा तो वो कैसे upload करते हैं उसके लिए आप दूसरी जो registration वाली वीडियो है वो देख सकते हैं उसमें end में बताया गया कैसे आप उसे upload कर सकते हैं तो इस तरह से आप अपने form को पुरा complete भर सकते हैं आप चाहें तो इसे अभी भी change कर सकते हैं लास्ट डेट से पहले पहले आप चाहें तो कितनी बार भी इसे edit कर सकते हैं चेंज कर सकते हैं तो documents कैसे upload करने other students को उसके लिए आपको एक और दूसरी वीडियो देखनी होगी तो उसका link आपको description box से मिल जाएगा